क्या हो अगर आपका गाड़ी बीच रास्ते में रुक जाए और Radiator में आपको पानी डालना पड़े, लेकिन आपको यही नहीं पता कि Radiator का कैप ही कैसे खोलते हैं, तब आप क्या करेंगे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है तो आप देख रहे हैं repairing Gyaan यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में आप दो चीज़ें सीखेंगे, एक तो इस Radiator cap को कैसे ओपन करते हैं और दूसरा कि जो Coolant का जो रिजर्व टैंक है उसमें कितना Coolant हमारा होना चाहिए। ये जो कार है ये है अल्टो का B S six V X I model है। और सबसे पहले हम देखेंगे इस Radiator cap को कैसे खोलेंगे। तो Radiator cap के ऊपर एक लाइन लिखी हुई है, मैं आपको नज़दीक से दिखाता हूँ। इस पर लिखा है कि danger never open in hot. इसका मतलब है कि जब भी आप गाड़ी कहीं से चला के लाएँ, इंजन गर्म है, तो इस कैप को आप जैसे ही खोल देंगे तो जो गर्म Coolant है वो प्रेशर के साथ ऊपर आएगा फव्वारे के रूप में, और वो जहाँ जहाँ आपके शरीर में पड़ेगा वो जल जाएगा, वो बॉडी पार्ट जल जाएगा। तो कभी भी इसको ऐसी कंडीशन में जब भी इसको आप खोलने वाले हों तो उसके लिए क्या करना है कि इस तरह का एक हमें कपड़ा लेना है। कपड़े को Radiator cap के ऊपर आपको बिल्कुल रख देना है, कवर कर देना है और बहुत ही सावधानी से हाथ अपने शरीर को दूर रखते हुए इसको ओपन करना है। एक पॉइंट आएगा, ये लॉक हो जाएगा, वहाँ पे आपको इसको छोड़ देना है। मैं आपको कपड़ा हटा के दिखा रहा हूँ। इस पॉइंट पे आपको इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, जिससे कि जो भी प्रेशर है वो रिलीज हो जाएगा। कपड़ा मत हटाइएगा, मैंने अभी सिर्फ दिखाने के लिए आपको कि Radiator cap का कौन सा पोजीशन में आपको रखना है, तो इसको रखे रहना है और फिर इसको पूरा खोल देना है। तो इससे जो Coolant है वो ऊपर तो आएगा प्रेशर के साथ, लेकिन आपके बॉडी पार्ट में नहीं पड़ेगा। देखिए ये सावधानी से करिएगा, ये इसमें बहुत ही ज़्यादा रिस्क होता है। दूसरा कंडीशन है जब गाड़ी आपका ठंडा हो, जब आपका गाड़ी पार्क हो और आपको सिर्फ ऐसे ही खोलना हो, तो उसके लिए क्या करना है कि इसको ऐसे घुमा देना है। यहाँ पे आके आपका Radiator cap जो है वो लॉक हो जाएगा। और लॉक होने के बाद अगर आप इसको और घुमाएंगे ज़ोर से तो क्या होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। तब होगा ये कि इस Radiator cap के नीचे जो ये पाइप लगा हुआ है ये प्लास्टिक का है, फाइबर का है, ये टूट जाएगा या क्रैक हो जाएगा। और ये जब क्रैक या टूट गया ना तो फिर ये आपका ये पाँच से छः हज़ार रुपये ये खर्च आपका आएगा आएगा इसमें। तो इसको इस पॉइंट से खोलने का जो तरीका है वो आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो का जो मेन पार्ट है वो यही है। तो करना क्या है कि इस Radiator cap को थोड़ा सा हल्का सा नीचे दबाना है, ठीक है, नीचे की ओर प्रेशर डालना है और इसको पूरा खोल देना है। इस पॉइंट पे आने के बाद ही Radiator cap आपका खुलेगा। देख लीजिए ध्यान से, ये देखिए ये हमारा Radiator cap ओपन हो गया है। ये होता है तरीका Radiator cap को खोलने का। और इसको वापस बंद कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये ग्रीन कलर का हमारा Coolant है, जिसका लेवल वगैरह सब कुछ सही है। बस आपको उसी पॉइंट में Radiator cap को अब रखना है।
रखने के बाद थोड़ा सा इसको दबाना है, हल्का सा, और इसको वापस घुमा देना है। तो ये आपका Radiator cap लग गया। ध्यान से करिएगा, गाड़ी गर्म है तो मत खोलिएगा, खोलना पड़ रहा है तो जो शुरू में मैंने बताया उसको आप फॉलो करिएगा। अब हम देखेंगे कि रिजर्व टैंक में हमारा कितना Coolant होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे आपका दो डॉट बना हुआ है, मैं आपको हाथ से दिखाता हूँ। यहाँ पे दो डॉट बना है, यहाँ तक आपका Coolant में रिजर्व Coolant होना चाहिए। यहाँ पे एक ब्लैक कलर का मैंने मार्कर से निशान भी बना के रखा हुआ है, क्योंकि अभी गाड़ी सर्विस होके आई है तो मैंने एक निशान बना लिया जिससे मुझे आइडिया रहेगा। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। और वीडियोस मेरी कंटिन्यू नहीं आ रही है, मैं एक्चुअली मेरा एग्ज़ाम वगैरह चल रहे हैं। तो मिलेंगे नए वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा।